आप सभी का एक बार फिर से Surendra Singh Rajpurohit political science YouTube channel पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। मैं Surendra Singh Rajpurohit, व्याख्याता राजनीति विज्ञान, खेड़ापा जोधपुर से आप सबसे रूबरू हो रहा हूँ। मॉडल पेपर दो का ये तीसरा वीडियो है। एक मॉडल पेपर के हमने तीन वीडियो आप तक अब तक पहुँचाए हैं। उस मॉडल पेपर को पूरा आप लोग यूट्यूब चैनल पर जाकर देखें। दो वीडियो इसके भाग खंड अ और खंड ब के आपके पास पहुँच चुके हैं। अब हम हल कर रहे हैं खंड श, जिसमें आपके तीन तीन नंबर के चार प्रश्न आएंगे, अर्थात बारह नंबर के प्रश्नों की हम लोग चर्चा करेंगे। हालांकि तीन नंबर का प्रश्न है, जितने बड़े मैं आपको उत्तर बता रहा हूं उतने विशाल आपको लिखने नहीं है, आपको संक्षिप्त उत्तर लिखने हैं समय को ध्यान में रखते हुए। और यही प्रश्न यदि चार नंबर के पूछ लिए जाए तो आपको पूरे निबंधात्मक के रूप में, बड़े प्रश्नों के रूप में उत्तर देना है। तो आठ प्रश्न की हम लोग चर्चा करेंगे। थोड़े बड़े प्रश्न है तो मुझे लगता है तीस पैंतीस मिनट इसी में हो जाएगी, तो हम लोग यही भाग इस वीडियो में आपके साथ साझा करेंगे। अगला भाग शाम को आपके साथ में प्रस्तुत करेंगे। सत्रहवां प्रश्न चूंकि भाग श में, खंड श में आपके प्रश्न नंबर सत्रह से प्रारंभ होंगे और इसमें प्रत्येक प्रश्न में विकल्प भी आप लोगों के लिए होगा। प्रश्न है, बांग्लादेश के स्वाधीनता संघर्ष का वर्णन कीजिए। आप सब जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान का जब विभाजन हुआ तो उस दौरान एक नहीं दो पाकिस्तान बने, एक पश्चिमी पाकिस्तान और एक पूर्वी पाकिस्तान। दो पाकिस्तान बनने के कारण क्या थे? क्योंकि दो ऐसे क्षेत्र थे जहां मुसलमानों की संख्या अधिक थी, एक पूर्व में था और एक पश्चिम में था। एक बना पश्चिमी पाकिस्तान और एक बना पूर्वी पाकिस्तान। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इकहत्तर तक बांग्लादेश जो वर्तमान है ये पाकिस्तान का अंग था, जिसे पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। स्वाधीनता संघर्ष के कारण क्या थे? क्योंकि हम बांग्लादेश के स्वाधीनता संघर्ष की बात कर रहे हैं तो स्वाधीनता संघर्ष का पहला जो कारण था वो था पूर्वी पाकिस्तान के ऊपर उर्दू भाषा को लादना तथा बंगाली संस्कृति की उपेक्षा करना। पश्चिमी पाकिस्तान के द्वारा, देखो पॉइंट क्या होगा, पूर्वी पाकिस्तान के ऊपर उर्दू भाषा को लादना तथा बंगाली संस्कृति की उपेक्षा करना। पश्चिम के, पश्चिमी पाकिस्तान के लोगों ने, जहां की उर्दू उर्दू भाषा मुख्य थी, उन्होंने पूर्वी पाकिस्तान के लोगों पर भी उर्दू भाषा को थोपा और उनकी बांग्ला संस्कृति सभ्यता को बिल्कुल तवज्जा नहीं दिया गया, यानी कि उसको महत्व नहीं दिया गया। पाकिस्तान के निर्माण के बाद से यहाँ के लोगों में इस बात को लेकर रोष था कि बांग्ला संस्कृति सभ्यता की लगातार उपेक्षा की जा रही है, इस कारण से वो इस बात को लेकर नाराज भी थे। दूसरा कारण था प्रशासन तथा राजनीतिक सत्ता में भागीदारी की मांग।
पूर्वी पाकिस्तान के लोगों को सत्ता में साझेदारी नहीं दी गई। पूर्वी पाकिस्तान के लोगों को न तो राजनीतिक संस्थाओं में और न ही प्रशासनिक संस्थाओं में उनको हिस्सेदारी दी गई। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से ही लगातार पूर्वी पाकिस्तान के लोगों ने इस प्रकार की मांग की कि उन्हें राजनीतिक और प्रशासनिक सत्ता में हिस्सेदारी दी जाए। तीसरा कारण 1970 के आम चुनाव और शेख मुजीब रहमान की आवामी लीग को बहुमत मिलना। वर्ष 1970 में संपूर्ण पाकिस्तान के लिए चुनाव हुए और इस चुनाव में शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में आवामी लीग ने पूर्वी पाकिस्तान में जबरदस्त बहुमत प्राप्त किया। और ये पहले से तय था कि संपूर्ण पाकिस्तान के लिए एक संविधान सभा को आहूत किया जाएगा, लेकिन जैसे ही आवामी लीग को बहुमत मिला पूर्वी पाकिस्तान में, पश्चिमी पाकिस्तान के नेताओं ने संविधान सभा को आहूत करने से इनकार कर दिया और शेख मुजीब रहमान को गिरफ्तार कर दिया। जैसे ही शेख मुजीबुर रहमान को गिरफ्तार किया जाता है, पूर्वी पाकिस्तान में आंदोलन प्रारंभ हो जाता है। उस आंदोलन को दबाने के लिए पश्चिमी पाकिस्तान के सैनिक शासक थे याह्या खान, उन्होंने वहां पर सेना भेजी और पूर्वी पाकिस्तान में स्वायत्तता के लिए चल रहे आंदोलन को दबाने का जब प्रयास किया, बहुत बड़ी संख्या में लोगों को जब मारा गया, तो ऐसी परिस्थिति के अंदर स्थितियां और विकराल हो गई। अब इस आंदोलन के प्रभाव क्या हुए? इनकी पूर्वी पाकिस्तान में जो आंदोलन चल रहा था उस आंदोलन के प्रभाव क्या हुए? पहला प्रभाव यह हुआ कि भारत में शरणार्थियों की समस्या तथा भारत पाकिस्तान युद्ध। लगभग 80 लाख शरणार्थी पूर्वी पाकिस्तान से पूर्वी भारत की तरफ आ गए। इन शरणार्थियों के कारण भारत के सामने बड़ी दिक्कत आ गई इन शरणार्थियों को संभालने की। पूर्वी पाकिस्तान के लोगों की सुरक्षा करने के लिए, शरणार्थियों के हितों की सुरक्षा करने के लिए भारत की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 3 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तान के साथ में युद्ध किया, जिसे बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम हेतु इस युद्ध को माना जाता है। 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पश्चिमी पाकिस्तान की सेना ने भारत की सेना के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और इस युद्ध में भारत की विजय हुई। 16 दिसंबर को हम विजय दिवस भी मनाते हैं। इस प्रकार से जैसे ही भारत के इस युद्ध में जीत हुई, इस युद्ध के साथ ही बांग्लादेश का निर्माण हो गया। तो दूसरा इसका परिणाम हुआ बांग्लादेश का निर्माण। युद्ध समाप्त होने से पहले ही पूर्वी पाकिस्तान में पाकिस्तानी सेना ने आत्मसमर्पण कर दिया और अंत में अप्रैल उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का, सॉरी, अंत में उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का क्या हो गया, निर्माण हो गया। इस प्रकार से बांग्लादेश एक नए देश के रूप में विश्व के मानचित्र पर उभरा। बांग्लादेश के निर्माण में भारत का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। छोटे-छोटे प्रश्नों की बात करें, आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? शेख मुजीब रहमान ने। दूसरा प्रश्न, महत्वपूर्ण पार्टी कौन सी थी? आवामी लीग। कौन सा राजनीतिक दल था? आवामी लीग। पश्चिमी पाकिस्तान के शासक कौन थे? याह्या खान। कौन थे? याह्या खान। तो ये था आपका प्रश्न।
दूसरा प्रश्न है सत्रह में अथवा में नेपाल में लोकतंत्र तथा राजतंत्र के बीच संघर्ष को स्पष्ट कीजिए। तो नेपाल हमेशा से एक राजतंत्रात्मक देश रहा है, लेकिन आ, पिछले कुछ वर्षों से नेपाल में लोकतंत्र और राजतंत्र के बीच में हमेशा संघर्ष रहा है। नेपाल में राजतंत्र बहुत अधिक पुराना है, तो वहां के राज परिवार के लोग चाहते हैं कि राजतंत्र कायम रहे, लेकिन जनता वर्तमान में पूरे विश्व में जैसे लोकतंत्र की स्थापना हो रही है, जनता लोकतंत्र का समर्थन करती है। तो इस प्रश्न का उत्तर कैसे प्रारंभ करेंगे? पहला पॉइंट, नेपाल में संवैधानिक राजतंत्र। 1947 में नेपाल में संवैधानिक राजतंत्र था। नेपाल में 1960 तक संवैधानिक राजतंत्र था। संवैधानिक राजतंत्र के दौर में नेपाल की राजनीतिक पार्टियां और आम जनता और खुले उत्तरदायी शासन की मांग कर रही थी। इनकी 1947 में नेपाल में संवैधानिक राजतंत्र था, इनकी संविधान का शासन भी था, लेकिन मुख्य राजा था, अधिकतम शक्तियां राजा के पास थी। जनता मांग कर रही थी कि जनता को अधिक से अधिक अधिकार प्राप्त होने चाहिए। तो लगातार 1960 तक या जनता ने संवैधानिक राजतंत्र में और ज्यादा स्वायत्तता की मांग की। दूसरा पॉइंट, लोकतंत्र समर्थक आंदोलन तथा संवैधानिक लोकतंत्र की स्थापना। यद्यपि नेपाल में लोकतंत्र की बहाली का आंदोलन लगातार चल रहा था, लेकिन 1980 के दशक में इसने और अधिक गति पकड़ी। एक मजबूत लोकतंत्र समर्थक आंदोलन हुआ और इस मजबूत लोकतंत्र आंदोलन आ, को देखते हुए तत्कालीन राजा वीरेंद्र ने 1990 में नए लोकतांत्रिक संविधान की मांग को स्वीकार कर ली। अतः नेपाल में 1990 से लोकतांत्रिक सरकार का क्या हुआ, गठन हुआ। इसे नेपाल का दूसरा लोकतांत्रिक आंदोलन भी कहा जाता है। ये जो 1990 में एक नए लोकतांत्रिक संविधान की बात को स्वीकार किया गया, उस समय नेपाल के राजा कौन थे? वीरेंद्र थे। लेकिन उसके बाद एक रहस्यात्मक तरीके से राजा ज्ञानेंद्र ने राजा वीरेंद्र की हत्या कर दी और सत्ता किसके हाथ में आ जाती है? राजा ज्ञानेंद्र के बीच में। तो अगला पॉइंट होगा नेपाल में त्रिकोणीय संघर्ष व लोकतंत्र की समाप्ति। नेपाल में माओवादी, राजा और सत्ताधारी जो अभिजन थे, इनके खिलाफ सशस्त्र विद्रोह करना चाहते थे। यानी कि नेपाल में माओवादी, राजा और सत्ताधारी अभिजन के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह करना चाहते थे। इसकी कुछ समय तक राजा, सेना और लोकतंत्र समर्थकों और माओवादियों के बीच में एक त्रिकोणीय संघर्ष हुआ। छोटा प्रश्न यह भी बन सकता है कि त्रिकोणीय संघर्ष किस किस के बीच में हुआ? तो सेना के बीच में, लोकतंत्र के समर्थक और माओवादियों के बीच, राजा की सेना, लोकतंत्र समर्थक और माओवादियों के बीच में त्रिकोणीय संघर्ष हुआ। और इसी संघर्ष को ध्यान में रखते हुए राजा ने अवसर का फायदा उठाया और वर्ष 2002 में संसद को भंग कर दिया और नेपाल में जो थोड़ा बहुत लोकतंत्र बचा था उसे भी समाप्त कर दिया। एक नंबर का प्रश्न, नेपाल की संसद को कब भंग किया गया? वर्ष 2002 में भंग किया गया। 21 अप्रैल 2006 को राजा को, यानी कि नेपाल की राजधानी काठमांडू में लाखों लोग एकत्रित हो गए जैसे ही आ, संसद को भंग किया गया। 21 अप्रैल 2006 को नेपाल की राजधानी काठमांडू में लाखों लोग जो एकत्रित हुए थे, उन्होंने राजा ज्ञानेंद्र को अल्टीमेट दिया कि 24 अप्रैल तक यदि वो लोकतंत्र को बहाल नहीं करते हैं तो एक बहुत बड़ा आंदोलन किया जाएगा। अगला पॉइंट, लोकतंत्र की बहाली। इस आंदोलन से घबराकर 24 अप्रैल 2006 में नेपाल के राजा ज्ञानेंद्र ने लोकतंत्र की पुनः बहाली कर दी, संसद को पुनः बहाल कर दिया। इस प्रकार से यह आंदोलन सफल हुआ। इस आंदोलन का जो नेतृत्व है वो सात दलों की जो गठबंधनात्मक गठबंधन था, जिसे हम सेवन पार्टी अलायंस कहा जाता है। आपको ये प्रश्न भी ध्यान रखना है कि सेवन अलायंस पार्टी, सप्तदलीय गठबंधन का नाम क्या था नेपाल में? Seven party alliance. इसके अलावा माओवादी और सामाजिक कार्यकर्ताओं ने इस आंदोलन का क्या किया, नेतृत्व किया। इस प्रकार से नेपाल में रा-, राजतंत्र और लोकतंत्र के बीच में एक संघर्ष चला। तो प्रारंभ में संवैधानिक राजतंत्र था, धीरे-धीरे पूर्ण रूप से तानाशाही शासन हो गया, फिर से आंदोलन हुआ, फिर राजतंत्र इस-, अ, लोकतंत्र स्थापित हुआ, फिर वापस संसद को भंग कर दिया, फिर आंदोलन हुआ और अंततः वापस लोकतंत्र की स्थापना हुई। अठारहवां प्रश्न है, पर्यावरण आंदोलन सबसे जीवंत, विविधतापूर्वक तथा, आ, तथा ताकतवर सामाजिक आंदोलन है, कथन की पुष्टि कीजिए। तो ये एक ऐसा प्रश्न रहेगा कि पर्यावरण जो आंदोलन है वो जीवंत है, विविधतापूर्वक है और ताकतवर सामाजिक आंदोलन है, इस कथन की पुष्टि कीजिए। तो पर्यावरण की हानि की चुनौती को मद्देनजर विश्व के विभिन्न भागों में सक्रिय पर्यावरण के प्रति सचेत कार्यकर्ताओं ने पर्यावरण के प्रति अपनी सक्रियता को दर्शाया है। सामाजिक चेतना के दायरे में ही राजनीतिक कार्रवाई की नई सोच ने एक आंदोलन का रूप ले लिया। आप एकदम संक्षिप्त में लिखिए कि पर्यावरण की हानि को देखते हुए पर्यावरण समर्थकों ने एक बहुत बड़े आंदोलन को प्रारंभ किया। पूरे विश्व के अलग-अलग भागों में पर्यावरण के संदर्भ में अलग-अलग तरीके के आंदोलन हुए। पहला पॉइंट आप लोगों को लिखना है, आ, सबसे पहले पर्यावरण आंदोलन की विविधता। अब हम ये स्पष्ट करना चाह रहे हैं कि पर्यावरण आंदोलन भिन्न-भिन्न प्रकार का कैसे था। तो पहला था वन आंदोलन। विश्व के विशेष रूप से दक्षिणी देशों में जंगलों की कटाई का विरोध किया गया, वनों की जो अंधाधुंध कटाई हो रही थी उसका विरोध किया गया और ये जंगलों की अंधाधुंध कटाई के कारण इस क्षेत्र के लोगों ने, पर्यावरण समर्थकों ने जंगलों की कटाई का विरोध किया। जैसे मैक्सिको है, चिले है, ब्राजील है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, भारत है। ये कुछ ऐसे देश थे जहां से दक्षिण भारत, दक्षिण विश्व के ऐसे देश थे, आ, ये दक्षिण के ऐसे देश थे जहां से वनों की कटाई का विरोध हुआ। तो वनों की कटाई का विरोध भी एक प्रकार का कैसा आंदोलन था? वन आंदोलन था, एक तरह का पर्यावरण आंदोलन था। दूसरा, खनिज के अंधाधुंध दोहन के विरोध में आंदोलन।
खनिज उद्योग एक ऐसा उद्योग है जिससे खनिज प्राप्त करने के लिए भरपूर रसायनों का प्रयोग किया जाता है और ये भरपूर रसायनों का जो प्रयोग किया जाता है इससे भूमि भी प्रदूषित होती है और जल मार्ग भी प्रदूषित होते हैं और स्थानीय जो वनस्पति होती है वो भी समाप्त होती है। इस कारण से उस क्षेत्र के लोगों को भी विस्थापित होना पड़ता है। अतः खनिज उद्योगों के विरुद्ध में भी एक आंदोलन हुआ कि खनन नहीं होना चाहिए। और फिलीपींस और ऑस्ट्रेलिया ऐसे देश है जहां पर बहुराष्ट्रीय कंपनियों के द्वारा जो खनन किया जा रहा था उसके विरुद्ध में एक जबरदस्त किया हुआ आंदोलन। तो खनिजों के अंधाधुंध दोहन के विरुद्ध में जो आंदोलन हुआ वो भी एक प्रकार का कैसा आंदोलन था? पर्यावरणीय आंदोलन था। तीसरा, बांध विरोधी तथा नदियों बचाओ आंदोलन। देखिए, बड़े-बड़े बांधों का जो निर्माण हो रहा था उससे भी पेड़ों की कटाई हो रही थी, लोगों को विस्थापित होना पड़ रहा था। अतः बांध के विरुद्ध में नदी बचाओ आंदोलन हुआ और इसका सबसे अच्छा उदाहरण हमारे कौन सा? नर्मदा बचाओ आंदोलन इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण हो सकता है। तो हमने तीन पॉइंट के माध्यम से इस प्रश्न के उत्तर को क्लियर किया। वनों की कटाई के विरुद्ध में आंदोलन, दूसरा खनिज उद्योगों के विरुद्ध में आंदोलन और नदी बचाओ आंदोलन की बांध विरोधी आंदोलन। तो चाहे वन की कटाई का विरोध करने वाला आंदोलन है, चाहे खनिज उद्योगों के खनन का विरोध में जो आंदोलन है, चाहे आ, जो अंत में आ, हमने चर्चा की, चाहे बड़े बांधों के निर्माण के विरुद्ध में आंदोलन है, यह आंदोलन अलग-अलग प्रकार के हैं, लेकिन सभी का उद्देश्य क्या है? पर्यावरण संरक्षण। ये सभी आंदोलन किस प्रकार के हैं? पर्यावरणीय आंदोलन है। इसलिए कहा जाता है कि पर्यावरणीय आंदोलन जीवंत है, विविधतापूर्वक है और ताकतवर है। अगला प्रश्न है, क्योटो प्रोटोकॉल पर टिप्पणी लिखिए। जापान का शहर क्योटो वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में वहां एक प्रोटोकॉल हुआ, इसलिए इसको क्योटो प्रोटोकॉल के नाम से जाना जाता है। क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। इस समझौते के अंतर्गत यह तय किया गया कि पूरे विश्व में औद्योगिकरण के कारण औद्योगिक देशों के द्वारा, विकसित देशों के द्वारा जो ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन किया गया, उन ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के कारण ही ग्लोबल वार्मिंग बढ़ी है। कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, हाइड्रोक्लोरोकार्बन। एक नंबर का प्रश्न पूछा जा सकता है कि तीन ग्रीन हाउस गैसों के नाम लिखिए। कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, हाइड्रोफ्लोरो जो कार्बन है, ये कुछ ग्रीन हाउस गैसें हैं। ऐसा मानना है कि इन ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के कारण पर्यावरण को नुकसान होता है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। अतः ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए, विश्व वैश्विक तापवृद्धि को रोकने के लिए ग्रीन हाउस गैसों में कमी लाना जरूरी है। क्योटो प्रोटोकॉल के तहत विकसित जो विश्व के देश है, औद्योगिक जो देश है, उन देशों को बाध्य किया गया कि आप लोग ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में क्या करेंगे, कमी करेंगे। उन्नीस सौ बानवे का जो रियो डी जेनेरिया का जो पृथ्वी सम्मेलन था, इस पृथ्वी सम्मेलन के अंदर इस बात पर सहमति बनी कि समस्या साझी है लेकिन जिम्मेदारियाँ अलग-अलग है, क्योंकि पर्यावरण को ज्यादातर नुकसान किसने पहुंचाया? आज ग्लोबल वार्मिंग का कारण है ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन, और सबसे अधिक ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन किसने किया? औद्योगिक देशों ने, विकसित देशों ने। अर्थात विकसित देशों की जिम्मेदारी क्या होती है? ज्यादा है। इसी के संदर्भ में क्योटो प्रोटोकॉल किया गया था। तो ये था आपका क्योटो प्रोटोकॉल। अगला प्रश्न है, दलित पैंथर्स आंदोलन की विवेचना कीजिए। देखिए, महाराष्ट्र में वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में दलित युवाओं के द्वारा, विशेष रूप से ध्यान रखना शिक्षित युवाओं के द्वारा एक संगठन का निर्माण किया गया जिसको हम दलित पैंथर्स के नाम से जानते हैं। तो दलित पैंथर्स का गठन उन्नीस सौ बहत्तर में महाराष्ट्र की झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले शिक्षित दलितों के द्वारा किया गया। प्रश्न है, दलित पैंथर्स आंदोलन की विवेचना कीजिए। तो सबसे पहला पॉइंट होगा, दलित पैंथर्स आंदोलन की मांगें क्या थी। उनकी पहली मांग थी जातिगत असमानता को समाप्त करना, जातिगत असमानता का विरोध। दलितों के साथ हमेशा से ही छुआछूत की भावना रही है। दलितों की बस्तियों को गाँव से बाहर रखा जाता था, जिसके कारण दलितों ने क्या किया, आंदोलन किया। उनकी दूसरी प्रमुख मांग थी कि दलितों ने अपने साथ हो रहे आर्थिक और सामाजिक असमानता का विरोध किया कि लंबे समय से हमारे साथ में आर्थिक समानता भी हो रही है और, अ, सामाजिक, अ, आर्थिक असमानता भी है और सामाजिक असमानता भी है, अतः आर्थिक और सामाजिक असमानता को समाप्त करने भी इसके आंदोलन का प्रमुख मांग थी। दलितों की मांग यह भी थी कि संविधान के द्वारा हमें बहुत सी सुरक्षा दे रखी है, लेकिन वास्तव में संवैधानिक प्रावधान धरातल पर लागू नहीं हुए, अतः इस आंदोलन के माध्यम से वो संवैधानिक प्रावधानों को धरातल पर लागू करवाना चाह रहे थे। चौथी मांग थी, इनका मानना था कि दलित महिलाओं के साथ में जो शोषण हो रहा है वो शोषण समाप्त होना चाहिए और उनके हितों की सुरक्षा होनी चाहिए। अगला पॉइंट, भूमिहीन जो गरीब किसान हैं उन भूमिहीन गरीब किसानों के हितों की क्या होनी चाहिए, सुरक्षा होनी चाहिए। शहरी औद्योगिकरण के तहत जो मजदूर है वो अधिकतर वंचित वर्गों के हैं, अतः उन वंचित वर्गों के मजदूरों के हितों की सुरक्षा होनी चाहिए। और दलितों की पार्टी जो थी वो हमेशा से असफल रह रही थी, तो उसको लेकर भी इनके मन में काफी विरोध था। एक नंबर का प्रश्न पूछा जा सकता है कि दलितों की पार्टी कौन सी थी? Republican party of India. दलितों का राजनीतिक दल कौन सा था? Republican party of India. तो ये राजनीतिक दल सफल नहीं हुआ तो फिर दलितों ने एक बड़ा आंदोलन किया और इस आंदोलन की उपलब्धि क्या थी? अंत में पॉइंट होगा आंदोलन की उपलब्धि। एक नंबर का प्रश्न पूछा जा सकता है, दलित पैंथर्स आंदोलन की, आ, उपलब्धि बताइए। तो दलित पैंथर्स आंदोलन की उपलब्धि, सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि ये थी कि कांग्रेस सरकार ने 1989 में, उन्नीस सौ उन्नबे में एक कानून बनाया। इस कानून के तहत दलितों पर अत्याचार करने वालों के लिए कठोर दंड का प्रावधान किया गया। तो ये थी इनकी मांगे और ये थी इनकी उपलब्धि। अगला प्रश्न है, चिपको आंदोलन पर्यावरण, चिपको आंदोलन पर्यावरण संरक्षण का अनुपम उदाहरण है, स्पष्ट कीजिए। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, मुझे लगता है इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सर्वप्रथम तो चिपको आंदोलन पर्यावरण संरक्षण का एक अनुपम उदाहरण है। वर्ष 1973 में सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में उत्तराखंड राज्य में यह आंदोलन प्रारंभ होता है। आंदोलन के कारण क्या थे? 1970 के दशक में उत्तराखंड की सरकार के द्वारा उत्तराखंड की सरकार के द्वारा स्थानीय लोगों ने अपने कृषिगत औजारों का निर्माण करने के लिए अंगू के पेड़ को काटने की अनुमति मांगी कि हमें अंगू का पेड़ काटने दें ताकि हम अपने कृषिगत औजारों का निर्माण कर सकें। स्थानीय लोगों ने सरकार के समक्ष मांग रखी, लेकिन सरकार ने उन्हें अंगू का पेड़ काटने के लिए अनुमति नहीं दी। लेकिन कुछ ही समय बाद एक बहुराष्ट्रीय कंपनी जो खेल सामग्री का निर्माण करने वाली थी, उस बहुराष्ट्रीय कंपनी को उस क्षेत्र के अंगू के पेड़ काटने की क्या दे दी गई, अनुमति दे दी गई। स्थानीय लोगों को पेड़ काटने की अनुमति नहीं दी और एक बहुराष्ट्रीय कंपनी जो खेल सामग्री का निर्माण कर रही थी उन्हें अंगू का पेड़ काटने की अनुमति दी। तब वहां के लोगों ने सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में उस बहुराष्ट्रीय कंपनी के लोग जब पेड़ों को काटने के लिए आए तो पेड़ों से चिपक कर पेड़ों की रक्षा की, जैसा हमारा खेजड़ली आंदोलन हुआ था अमृता देवी बिश्नोई जी के नेतृत्व में, ठीक उसी प्रकार का ये भारत का पहला चिपको आंदोलन था। इस आंदोलन में लोगों ने पेड़ों से चिपक कर पेड़ों की रक्षा की कि पहले हमें काटना होगा इन पेड़ों को काटने के लिए, इसलिए इस आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है, चिपको आंदोलन के नाम से जाना जाता है। इस कारण पर्यावरण संरक्षण का ये अनुपम उदाहरण था कि लोगों ने पेड़ों को बचाने के लिए अपने जान तक की परवाह नहीं की। इसके साथ चिपको आंदोलन की मुख्य मांगे क्या थी? पहली मांग थी, तो एडिंग होगी प्रमुख मांगे। पहली मांग थी कि जल, जंगल और जमीन जैसे प्राकृतिक संसाधनों पर स्थानीय लोगों का अधिकार होना चाहिए। किसी भी बाहरी व्यक्ति को, किसी भी बाहरी कंपनी कंपनी को इस क्षेत्र के पेड़ों को काटने की अनुमति नहीं दी जाए। दूसरी इनकी मांग थी कि सरकार हमारे जंगली क्षेत्र में, पहाड़ी क्षेत्र में लघु उद्योगों को स्थापित करे या लघु उद्योग स्थापित करने के लिए हमें आर्थिक सहयोग सरकार को देना चाहिए। साथ ही इन लोगों की मांग थी कि क्षेत्रीय जो पारिस्थितिकी जो संतुलन है उसको बचाने के लिए सरकार को कदम उठाने चाहिए ताकि पर्यावरण संरक्षण को नुकसान नहीं पहुंचे, इस क्षेत्र के पेड़ पौधों की सुरक्षा होनी चाहिए। साथ ही भूमिहीन जो वन कर्मचारी थे उन्होंने भी ये मांग की कि हमें भी कुछ जमीन प्राप्त होनी चाहिए। साथ ही साथ न्यूनतम मजदूरी की गारंटी की मांग भी इस आंदोलन के तहत हुई।
एक पॉइंट हम और डाल सकते हैं, आंदोलन में महिलाओं की भूमिका। महिलाओं ने इस आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया, विशेष रूप से शराब माफियों के द्वारा, ठेकेदारों के द्वारा उस क्षेत्र के पुरुषों को जो शराब की आपूर्ति की जाती थी उसका विरोध भी किसने किया? चिपको आंदोलन ने किया। तो चिपको आंदोलन से कई कड़ियाँ जुड़ी हुई थी। और अंत में पॉइंट होगा महत्वपूर्ण उपलब्धि। एक नंबर का प्रश्न भी पूछा जा सकता, चिपको आंदोलन की उपलब्धि क्या थी? तो इस आंदोलन की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि थी कि सरकार ने 15 वर्षों के लिए हिमालयी क्षेत्र के वनों की कटाई पर क्या लगा दी, रोक लगा दी, ताकि हिमालयी क्षेत्र के सारे, हिमालय क्षेत्र के जो वन हैं या जो क्षेत्र है वापस वनाच्छादित हो सके। तो 15 वर्षों तक सरकार ने हिमालय क्षेत्र के वनों की कटाई पर क्या लगा दी, रोक लगा दी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ उन्नबे के चुनाव परिणामों की समीक्षा करते हुए भारत में गठबंधन युग के उदय के कारण बताइए। 1989 के चुनाव के परिणाम क्या रहे और भारत में गठबंधन युग के उदय के कारण बताइए। 1989 में नौवीं लोकसभा के चुनाव हुए। इस चुनाव में किसी भी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हुआ। सबसे बड़ा राजनीतिक दल कांग्रेस पार्टी थी। कांग्रेस पार्टी को महज 197, एक सौ सत्तानवे सीटें प्राप्त हुई। किसी भी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हुआ। नंबर टू पॉइंट होगा, उन्नीस सौ उन्नबे के चुनाव के बाद कांग्रेस प्रणाली समाप्त होगी। कांग्रेस प्रणाली का मतलब स्वतंत्रता के बाद जो लगातार कांग्रेस की सरकार थी, 1977 से 1979 के बीच का कार्यकाल निकाल दे, जिस समय जनता पार्टी की सरकार बनी थी और मोरारजी देसाई और चौधरी चरण सिंह देश के प्रधानमंत्री बने थे। उन्नीस सौ उनबे तक आजादी के बाद से लगातार कांग्रेस पार्टी की सरकार थी। ये जो कांग्रेस प्रणाली थी, ये कांग्रेस प्रणाली क्या हो गई, समाप्त हो गई, क्योंकि इसके बाद गठबंधन की सरकारें बनी और किसी भी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हुआ। उन्नीस सौ नब्बे के चुनाव में कांग्रेस पार्टी विपक्ष में बैठी और राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार बनी। वीपी सिंह देश के क्या बने, प्रधानमंत्री बने। तो पहला परिणाम कांग्रेस पार्टी की पराजय हुई। दूसरा, कांग्रेस को महज एक सौ सत्तानवे सीटें मिली। तीसरा, कांग्रेस प्रणाली समाप्त हो गई। चौथा, गठबंधन के युग की शुरुआत हुई। पांचवा, कांग्रेस विपक्ष में बैठी और राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार बनी। वीपी सिंह देश के क्या बने, प्रधानमंत्री बने। लेकिन इसमें एक ही प्रश्न में दो प्रश्न है। 1990 के चुनाव के परिणामों की तो हमने समीक्षा कर दी, अब प्रश्न है कि भारत में गठबंधन के युग के उदय के कारण क्या थे? तो देखिए, उन्नीस सौ उन्नबे के बाद भारत में गठबंधन की राजनीति का उदय हुआ। उन्नीस सौ उन्नबे के बाद इनकी उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस पार्टी को बहुमत मिला, उसके बाद 2014 में भारतीय जनता पार्टी को बहुमत मिला। हालाँकि सरकार 2014 में भी राज्य की थी, गठबंधन की थी। उन्नीस सौ नब्बे के बाद में जितने भी चुनाव हुए, किसी भी चुनाव में किसी भी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हुआ। जितनी भी सरकारें बनी वो गठबंधन की सरकारें बनी। इस गठबंधन के युग के कारण क्या थे, गठबंधन के युग के उदय के कारण क्या थे? पहला कारण था कांग्रेस प्रणाली की समाप्ति।
उन्नीस सौ नब्बे के बाद राष्ट्रीय राजनीति में कांग्रेस का आधिपत्य लगभग समाप्त सा हो गया। हालाँकि जो सरकारें बन रही थी उसमें कांग्रेस की भूमिका जरूर थी, लेकिन कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हुआ। कांग्रेस के विरुद्ध अनेक राजनीतिक दल आए और गठबंधनकारी सरकारों का दौर प्रारंभ हुआ। तो पहला तो कारण था कांग्रेस प्रणाली की समाप्ति और दूसरा कारण था क्षेत्रीय दलों का उद्भव। उन्नीस सौ उन्नबे के बाद भारतीय राजनीति में अनेक क्षेत्रीय दल का उभार हुआ और उन क्षेत्रीय दलों को, प्रांतीय दलों को सफलता भी प्राप्त हुई। अपने अपने क्षेत्र से उन प्रांतीय दलों की जो है नेता जीत कर आए। इसके कारण जो वोट और जो मत और जो सीटें थी वो आपस में विभाजित हो गई, तो किसी भी राजनीतिक दल को स्पष्ट बहुमत प्राप्त नहीं हुआ। तो क्षेत्रीय दलों की अधिकता और क्षेत्रीय दलों की सफलता के कारण भी गठबंधन का युग प्रारंभ हुआ। चाहे लोकसभा चुनाव हो चाहे विधानसभा चुनाव हो, सभी चुनाव में क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का जबरदस्त दबदबा रहा था। तो ये थे गठबंधन के युग के उदय के कारण। अंतिम प्रश्न है, अयोध्या विवाद की समीक्षा कीजिए। आप जानते हैं कि अयोध्या विवाद बहुत बड़ा विवाद रहा है, लेकिन हमें एकदम पॉइंट टू पॉइंट इस प्रश्न का उत्तर देना है। तो पहला पॉइंट हमारा होगा फैजाबाद जिला न्यायालय द्वारा बाबरी मस्जिद पर निर्णय। वापिस सुन लीजिए पॉइंट, फैजाबाद जिला न्यायालय द्वारा बाबरी मस्जिद पर निर्णय देना। फरवरी 1986, 1986 में उत्तर प्रदेश के फैजाबाद जिला न्यायालय ने एक निर्णय दिया और यह निर्णय दिया कि अयोध्या में जो मंदिर है उस मंदिर के अहाते, इनके दरवाजे का ताला खोल दिया जाए ताकि हिंदू लोग अपनी आस्था प्रकट कर सके, अपनी पूजा पाठ कर सके। सोलहवीं शताब्दी के अंदर, जिस समय बाबर, सोलहवीं शताब्दी के अंदर बाबरी मस्जिद का निर्माण आ, जो है मीर बाकी के द्वारा अयोध्या में किया गया। सोलहवीं शताब्दी में मीर बाकी, जो कि एक सेनापति था, एक नंबर का प्रश्न बनेगा। सोलहवीं शताब्दी में मीर बाकी ने अयोध्या में एक मस्जिद का निर्माण किया जिसका नाम था बाबरी मस्जिद। हिंदुओं का यह मानना था कि जो अयोध्या में जो राम मंदिर है उसी में उस बाबरी मस्जिद का निर्माण किया गया, अतः हिंदू लोग लगातार उस मस्जिद की जगह अपने मंदिर की मांग कर रहे थे। 1940 के आखिर में ब्रिटिश सरकार ने यह विवादित ढांचा था, अतः ये मामला अदालत में चल रहा था, इसलिए इसके अहाते पर, मस्जिद पर क्या लगा दिया, ताला लगा दिया। 1940 में ब्रिटिश, देखिए पहले तो 16वीं शताब्दी में मीर बाकी ने बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया अयोध्या में। हिंदू धर्म के लोगों का मानना था कि अयोध्या भगवान राम की जन्मभूमि है, अतः उसी जगह पर बाबरी मस्जिद बनाई गई जहां पर भगवान श्री राम का मंदिर था, अतः उन लोगों ने मंदिर की मांग की। 1940 में ब्रिटिश सरकार के द्वारा उस मस्जिद के अहाते पर ताला लगा दिया गया क्योंकि मामला अदालत में था। 1986 में फैजाबाद जिला न्यायालय ने निर्णय दिया कि यह ताला खोल दिया जाए।
दूसरा पॉइंट, मंदिर के अहाते का ताला खुलना व दोनों पक्षों में लामबंदी। जैसे ही मंदिर का ताला खोला गया जिला न्यायालय के आदेशानुसार दोनों पक्षों में, हिंदू और मुसलमानों में लामबंदी प्रारंभ हो गई। और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, विश्व हिंदू परिषद जैसे संगठनों ने भाजपा के साथ मिलकर प्रतीकात्मक और लामबंदी के कार्यक्रम चलाए। और इसे तो आपको याद आ रहा होगा कि गुजरात के सोमनाथ मंदिर से उत्तर प्रदेश के अयोध्या तक एक रथ यात्रा भी निकाली गई। अगला पॉइंट, कार सेवा का आयोजन और अयोध्या में मस्जिद का विध्वंस। राम मंदिर के समर्थकों ने दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में एक कार सेवा का आयोजन किया कि जो भी राम भक्त है और मंदिर के निर्माण में अपना योगदान देना चाहते हैं वो अयोध्या पहुंचे। पूरे भारत से लाखों की संख्या में लोग अयोध्या जा रहे थे। हालाँकि उच्चतम न्यायालय ने राज्य सरकार को निर्देश भी दिया कि विवादित ढांचे की सुरक्षा की जाए, लेकिन 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को कार सेवकों ने मस्जिद के कुछ हिस्से को खंडित कर दिया और जैसे ही मस्जिद को गिराया गया पूरे भारत में हिंदू मुसलमानों के बीच तनाव बढ़ गया। उन्नीस सौ तिरानवे में जनवरी में सांप्रदायिक दंगे भी हुए और उन्नीस सौ बानवे में भी सांप्रदायिक दंगे हुए। उसका परिणाम एक ये, ये भी हुआ, गुजरात का गोधरा कांड। तो एक लाइन इसके बारे में भी लिख सकते हैं कि वर्ष 2002 में फरवरी में अयोध्या से एक ट्रेन लौट रही थी जिसकी एक बोगी में, एक डिब्बे में सत्तावन कार सेवक थे। उस बोगी के आग लग जाती है और सत्तावन के सत्तावन जिंदा जल जाते हैं। ऐसा आरोप लगाया गया कि आग मुसलमानों ने लगाई और उसके बाद में गुजरात में सांप्रदायिक दंगे हुए। तो ये था आपका अयोध्या विवाद। तो 30 मिनट लगभग हो चुके हैं, तो मुझे लगता है सहभागी हम इस वीडियो में आ, हल करेंगे। अगला हल आपके आज शाम तक, और आज शाम को मॉडल पेपर एक के आंसर की पीडीएफ आपके टेलीग्राम ग्रुप में 100% भेज दी जाएगी। आप सभी का बहुत बहुत आभार कि आप जुड़े हुए हैं। मुझे पूरी अपेक्षा है कि जिस उद्देश्य से ये परीक्षा से पहले की हम सीरीज चला रहे हैं राजनीति विज्ञान के लिए, आप जरूर लाभान्वित होंगे। और मेरा लक्ष्य है कि एक मॉडल पेपर इसके बाद में और आप लोगों तक पहुंचाया जाए। तीन मॉडल पेपर यदि आप पढ़ लोगे तो मुझे लगता है कि आपके पास पौने दो सौ प्रश्न पहुंच जाएंगे और बारह अध्याय में से पौना दो सौ प्रश्न का मतलब है प्रत्येक अध्याय में से लगभग पंद्रह सवाल, उससे इर्द गिर्द से ही सवाल आपके पेपर में आएंगे। तो एक बार पुनः आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार।